हेलो हाय, मैं अंशु हूँ और मैं दिल्ली की रहने वाली हूँ। पिछले पाँच दिनों से मैं Kashmir में हूँ और आज जो है मैं वापस दिल्ली जा रही हूँ। उससे पहले जो है मैं अपनी फ़ीलिंग शेयर करना चाहती हूँ आप लोगों से कि फ़ीलिंग जो यहाँ आने से पहले मैं कैसा फ़ील करती थी, आज मैं यहाँ से जा रही हूँ तो आज मैं कैसा फ़ील कर रही हूँ और साथ में ये जो पाँच दिन मैं यहाँ पे रही उस बीच में क्या-क्या हुआ और कैसा मैंने फ़ील किया। एक्चुअली मैं ऑफ़िस के काम से यहाँ पे आई हूँ और मुझे ट्वेंटी सेकेंड को यहाँ पे आना था Kashmir, और नाइनटीन को मुझे पता चला कि मुझे Kashmir जाना है काम के लिए। मैंने कहा कि ठीक है, मैं अपने पेरेंट्स से बात करके मैं बताती हूँ आपको। तो मैंने अपने पेरेंट्स को, मैंने अपने पापा को बोला पापा Kashmir जाना है, काम है। तो पापा ने बोला कि नहीं बिल्कुल भी नहीं जाना। मैंने कहा क्यों? एक्चुअली मैं ज़्यादा न्यूज़ में इंटरेस्टेड नहीं रखती हूँ, मैं न्यूज़ वगैरह नहीं देखती हूँ, तो मुझे नहीं पता था कि न्यूज़ में क्या दिखाया जा रहा है और क्या कुछ है, मुझे कुछ भी नहीं पता। तो मैंने कहा कि पापा प्लीज़ जाने दो, मैं उन्हें मनाने में लग गई, पापा प्लीज़ जाने दो, काम है और कोई ऑप्शन नहीं है, प्लीज़ जाने दीजिए। तो पापा ने कहा कि Kashmir में कहाँ जाना है? तो मैंने अपने बॉस को कॉल किया और मैंने कहा सर Kashmir में कहाँ जाना है? उन्होंने कहा श्रीनगर। तो मैंने फ़ोन रखते हुए मैंने कहा कि पापा श्रीनगर। पापा ने कहा बिल्कुल नहीं। मैंने कहा क्यों, क्या हो गया? तो वहाँ पे जान को ख़तरा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, न्यूज़ में ऐसे दिखाते हैं। मैंने कहा पापा अगर मरना होगा तब तो यहाँ पे भी मर जाएंगे, रोड क्रॉस करूँगी, ऑफिस से आऊँगी, रोड क्रॉस करूँगी, एक्सीडेंट हो जाएगा। तो अब ये जो हम डरने लगेंगे तो थोड़ा ना होगा, थोड़ा ना काम चलेगा। पापा कह रहे हैं कि, कि तो फिर जानबूझ के हम तुझे कैसे मरने के लिए भेजें। मैंने कहा पापा प्लीज़ जाने दो प्लीज़। मैंने बहुत रिक्वेस्ट किया, मैं चौबीस घंटे तक जो है वो पापा को मनाती रही कि पापा प्लीज़ जाने दीजिए। तो पापा ने कहा कि संडे था तो पापा घर पे ही थे, तो पापा ने कहा कि ठीक है मैं मॉर्निंग में बताता हूँ, मुझे सोचने का टाइम दे। तो मैंने कहा ठीक है। रात भर मैं सो नहीं पाई, मैंने कहा कि पता नहीं हाँ बोलेंगे ना बोलेंगे। फिर मॉर्निंग में मैं ऑफ़िस जाने से पहले मैं डर डर के गई पापा के पास, पापा क्या करूँ, जाने दो ना। पापा कह रहे हैं कि, कि ज़रूरी है और कोई ऑप्शन नहीं है। मैंने कहा नहीं और कोई ऑप्शन नहीं है, प्लीज़ जाने दीजिए। पापा ने कहा कि जाओ बट नेक्स्ट टाइम से ध्यान रखना, मतलब मैं नहीं चाहता हूँ कि तू जा। तो मैं फिर ऑफिस में गई, मैंने मतलब ट्वेंटी को ये हुआ डिसाइड कि ट्वेंटी टू को मैं Kashmir जा रही हूँ। तो ऑफिस में बार बार मेरे पास कॉल आने लगा, कुछ लोगों के कॉल आने लगे मेरे पास, और सब सबने Kashmir के बारे में यही व्यू दिया कि वहाँ पे अपना ध्यान रखना तुम, आ, मतलब जान को ख़तरा है, गोलीबारी होती है, पत्थरबाजी हो र-, हो रही है, हम लोगों ने न्यूज़ में ये देखा है। बट मैं, मैंने बहुत, मुझे कुछ भी नहीं पता था और मैंने ये डिसीज़न जो है वो मैं बहुत स्ट्रांगली मैंने लिया था कि मैंने खुद को मनाया था कि जो होना है वो तो होके ही रहेगा। बट लोगों ने इतना मुझे डराया ना, एक इनफैक्ट एक मेरी मतलब हम लोगों की काम के सिलसिले में हम लोगों की बात होती रहती है, तो उनका कॉल आया तो मैंने कहा कि ठीक है एक वीक तक जो है वो मैं यहाँ पे नहीं रहूँगी, आप उसके बाद मुझसे बात करना, मैं Kashmir जा रही हूँ। उन्होंने कहा वाह बहुत अच्छी बात है, इंजॉय करना।
तो मैं उसके बाद थोड़ी बात, बातों के बाद जो है वो उन्होंने कहा कि इनफैक्ट मैं भी Kashmir से ही बिलोंग करती हूँ। मैंने सोचा कि चलो सही पर्सन मिल गई, मुझे ये Kashmir के बारे में अच्छी अच्छी चीज़ें तो बताएंगी ही। तो उन्होंने कहा, मैंने कहा अच्छा एक बात बताइए, वहाँ पे सच्ची में ख़तरा है? तो उन्होंने कहा कि you have to take care of yourself, मतलब है थोड़ा सा है ये, मतलब उन्होंने भी मुझे डरा दिया। मैंने कहा कि मतलब जब ये Kashmir की है, ये भी यही कह रही है, मतलब ज़रूर कुछ होगा। मैं फिर डरने लगी, तब से मेरे अंदर जो है वो डर बैठ गया। मैं साइड साइड में जाके रोने लगी कि मैं वापस आऊँगी कि नहीं आऊँगी, मेरे जान को सच्ची में ख़तरा है। और मैं ऑफिस के जितने भी मेरे कलीग थे उन लोगों को मैं बोलने लगी, वो अगर कुछ मुझसे बात करते, मैंने कहा प्लीज़ मुझसे ऐसे बात मत करो, मैं वापस आऊँगी कि नहीं आऊँगी, मतलब ऐसे ही हो गया। तो मैं जब Kashmir मैं जब आई, मैं यहाँ पे मेरी फ़्लाइट लैंड की, तो मेरे ऑफिस से एक सीनियर है मेरी स्मिता मैम, उन्होंने कॉल किया और उन्होंने कहा अंशु तुम ठीक हो, अपना ध्यान रखना। मैंने कहा जी मैम अभी तक तो ठीक हूँ। उसके बाद धीरे धीरे मैं फ़र्स्ट डे जो है वो बौंदीपुरा गए थे, वहाँ पे मंगनीपुरा मंगनीपुरा आई थिंक एक्चुअली यहाँ पे नाम जो है वो थोड़ा सा टिपिकल है, लेकिन लोग टिपिकल नहीं है। मैं वहाँ पे गई, मैंने वुलर लेक के पास हम लोगों ने काम किया और वहाँ पे हम लोग घूमे। मतलब मुझे ना फ़र्स्ट डे से ही जो है वो लोग पसंद आने लगे, लोग बहुत अच्छे हैं, हेल्पफुल नेचर है उनका, और हमेशा मतलब बहुत अच्छे से उन्होंने बिहेव किया, मुझे वो पसंद आने लगे। मैं, मेरे अंदर से जो है वो डर गायब हो गया from first day. Second day फिर से हम लोग वहाँ पे गए, मतलब सोपुर है जो कि छोटा लंदन भी जिसे कहते हैं, सेब की खेती वहाँ बहुत ज़्यादा होती है। हम लोगों ने वहाँ पे भी shoot किया, हम लोगों ने बौंडीपुरा के बहुत सारे गाँवों में भी shoot किया और डर ना एकदम गायब हो गया। मैंने अपने बॉस को कॉल किया, मैंने कहा सर मुझे यहीं पे रहना है, I don't want to come back. उन्होंने कहा कि ठीक है, मतलब फर्स्ट टाइम आ जा, दूसरी बार चली जाना, अपने पेरेंट्स को दिखा दे कि तू सही सलामत है। मैंने कहा ठीक है, आप इतना बोल रहे हो, ठीक है, हम, मैं आ जाती हूँ। बट इतनी सारी जो अफवाहें हैं वहाँ पे, मतलब हर जगह, मतलब मैं दिल्ली से ही आई हूँ, तो इतनी सारी अफवाहें हैं कि वहाँ पे जान को ख़तरा है, वहाँ पे ये है वो है, ऐसा कुछ नहीं है वो यहाँ पे। यहाँ पे इनफैक्ट यहाँ पे जितनी मतलब सेफ्टी मुझे फ़ील हुआ, वहाँ मुझे दिल्ली में भी नहीं होता था। दिल्ली में भी मैं से छः बजे, साढ़े छः बजे मैं अगर ऑफिस से निकलती थी तो मुझ, मेरे अंदर जो है वो डर था कि कहीं जो है मुझे कुछ हो ना जाए, मैं घर पहुंच पाऊँगी कि नहीं पहुंच पाऊँगी। बट यहाँ पे कल ही, मतलब कल इवनिंग में मुझे कुछ कैश निकालने के लिए जाना था, तो हम लोग एटीएम ढूंढ रहे थे, बहुत सारे एटीएम बंद था और यहाँ पे इनफैक्ट साढ़े सात आठ बजे तक जो है वो सारे शॉप्स बंद हो जाते हैं। तो थोड़ा सा अंधेरा था, मुझे थोड़ा सा मुझे डर लगा। फिर मैंने पेट्रोल पंप, एटीएम में पैसे नहीं थे, मैंने पेट्रोल पंप वालों से पूछा कि एटीएम कहाँ है, हमें कुछ कैश चाहिए। तो उन्होंने कहा कितना चाहिए, मैंने थोड़ा सा ज़्यादा ही अमाउंट कहा, तो उन्होंने कहा कि अगर कम होता तो हम दे देते आपको, बट ज़्यादा है तो आगे जाके एटीएम है। तो हम लोग फिर वहाँ पे गए, तो बिल्कुल अंधेरा था और थोड़ा सा ऐसा दिल्ली वाला मतलब माइंड में ये था कि दिल्ली में अंधेरे में निकलो तो डर। आप लोगों को भी पता है कि दिल्ली में क्या हालात है। लेकिन यहाँ पे मैंने कैश निकाला और मैं इनफैक्ट दो तीन और पेट्रोल पंप वाले बीच में मिले, मैंने सबको थैंक यू बोला और वो बहुत अच्छे हैं। अभी एक चीज़ बोलूँ तो इंसानियत अभी यहाँ पे है और सिर्फ यहीं पे है। बहुत अलग-अलग पार्ट में मैं घूम चुकी हूँ, बहुत अलग-अलग देश के राज्यों में गई हूँ, बट यहाँ जैसे लोग हैं, यहाँ जैसे लोग मुझे मिले, जितना सेफ मैंने खुद को यहाँ पे फ़ील किया वैसा मैंने कहीं पे भी नहीं किया। और मैं आप लोगों को भी यही कहना चाहूँगी कि अगर आप लोग Kashmir आने का सोच रहे हैं तो प्लीज़ एक बार आके यहाँ पे देख लीजिए कि यहाँ पे लोग कैसे हैं। कुछ मतलब किसी की कही सुनी पे भरोसा करने से पहले जो है वो यहाँ पे आ कर के देख लें कि मतलब कैसा है, आप, आप सेफ फील करोगे ट्रस्ट में। और मैंने जैसे, मैं जैसे फ़ील किया है मैंने, क्योंकि मैं भी एक सिंपल सी लड़की हूँ आप लोगों की तरह, तो मैं जैसे मैं सेफ फील कर सकती हूँ वैसे आप भी। और मैं ये भी चाहती हूँ कि मैं अपनी फैमिली के साथ नेक्स्ट टाइम यहाँ पे आऊँ, कि वो लोग भी अगर मैं नेक्स्ट टाइम बोलूँ कि मुझे Kashmir जाना है तो वो मुझे रोके ना, वो मुझे ये ना कहें कि वहाँ पे जान को ख़तरा है, बल्कि वो मतलब खुशी-खुशी मुझे भेजे कि ठीक है तू जा, मतलब काम करके आ। और मैं बहुत थैंकफुल हूँ अपने ऑफिस को जो उन्होंने मौका दिया मुझे यहाँ पे आने का और मुझे यहाँ के लोगों को समझने का मौका दिया। और साथ ही मैं यहाँ पे भी कुछ लोग थे जिनका भी मैं शुक्रगुज़ार हूँ, जैसे कि Yamin ji, thank you so much, Basit ji, Wahid ji, आप सबको जो है वो थैंक यू सो मच. और <laughs> और मेरे कुछ कलीग भी मेरे साथ आए थे, तो यतेंद्र सर और Sahu ji, thank you so much आप लोगों का भी। और मैंने बहुत अच्छा फील किया यहाँ पे। और मैं आप लोगों से भी मतलब रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि किसी की कही सुनी पे मानने से पहले जो है एक बार Kashmir आइए, और जन्नत जो है वो यहीं पे है, ये आप लोग भी जानते हैं, बट इसे फील करिए, करीब से फील करिए। Thank you so much.